तो दोस्तों आज मैं घर और किचन के लिए काफ़ी यूजफुल वीडियो लेके आ चुकी हूँ कि आपके किचन के काम को भी आसान करने वाली है और साथ ही साथ आपके पैसे भी और टाइम भी बचत होने वाला है, बिल्कुल एक रुपये खर्च होने वाला नहीं है। तो चलिए ये सब जानने के लिए टिप्स को शुरू कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, Creative Craft में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों पहला हैक टिप, एक बाउल में मैंने पानी गर्म ले लिया है। गर्म पानी लेने के बाद मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल देती हूँ। कोई सा भी नमक डालने के लिए आप डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें सेंधा नमक डाली हूँ। तो दोस्तों सर्दियों में क्या होता है, हमारे जॉइंट पेन किलर उभर जाता है, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं होता है। तो दोस्तों इस समय हमारे भी जॉइंटों में दर्द हो रहा है, हाथों में, यहाँ से बिल्कुल मेरा हाथ काम नहीं कर रहा है। तो आप देख पा रहे हैं मैंने यही ट्रिक आजमाया है, तो ये हमारे हाथों को काफ़ी आराम और काफ़ी फ़ायदा भी हुआ है। तो दोस्तों ये ट्रिक मैंने आप में भी शेयर कर दिया है। अगर आपके भी साथ इस तरीके से होता है तो आप छोटा सा ट्रिक है, बिल्कुल एक रुपये खर्च करे बिना आप अपने छोटे से छोटे बड़े से बड़े मुश्किल को आसान कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने सिकाई किया है 10 से 15 मिनट इस तरीके से बाउल में नमक डाल के पानी डाल के गर्म पानी, तो इस तरीके से हमारे हाथ का जॉइंट का आराम काफ़ी हो गया है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि छोटा सा ट्रिक है आप सभी को पसंद आया होगा। तो चलिए दोस्तों अगला हैक टिप देख लेते हैं। अगला हैक टिप दोस्तों, इस तरीके से कुकर हो गया, कढ़ाई हो गया, तो हम क्या करते हैं, बर्तन धोने के बाद जब हम कोई चीज़ बनाते हैं तो डायरेक्टली इस तरीके से रख देते हैं चूल्हे पे, जैसे कि मैंने सीधा रखा है इस तरीके से रख देते हैं। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से ना रखने के बजाय इस तरीके जैसे पलट के मैंने रखा है इस तरीके से रखना है। इस तरीके से रखने से क्या है, आपका ये जो गैस है बिल्कुल गैस का बचत बहुत ज़्यादा है और दोस्तों साथ ही साथ आपके पैसे की भी बचत है, क्योंकि इस तरीके से पलट के रखा है तो इसकी हीटिंग बहुत जल्दी अंदर पहुंचती है और जो पानी है इसके अंदर बहुत ईजिली तरीके से जल्दी सोक कर लेता है। तो दोस्तों बहुत ही कमाल का आइडिया है, इस आइडिया को आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और दोस्तों अगर वीडियो ज़रा से भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि ये ट्रिक आप सभी को पसंद आया होगा। तो चलिए अगला हैक टिप देख लेते हैं। तो दोस्तों अगला हैक टिप, इस तरीके से मैं तवे पे नमक क्यों डाल रही हूँ, तो चलिए ये जानने के लिए ट्रिक को पूरा देख लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से नमक हमने तवे पे डाल दिया है और डालने के बाद जब तक नमक अच्छी तरीके से चटकने लगे, इसको जब तक मुझे तवे पे भूनना है, तो देखिए इस तरीके से भून लेते हैं। अब हमारा ये जो नमक है ये चटकने लगा है। तो दोस्तों कोई सा भी नमक आप ले सकते हैं, लेकिन मैंने ये सेंधा नमक लिया है, मैं सेंधा ही नमक इस्तेमाल करती हूँ। सेंधा नमक हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों आप ये टाटा नमक ना इस्तेमाल करके सेंधा ही नमक इस्तेमाल कीजिएगा, मैं यही कहूँगी। सेंधा नमक आपके शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो देखिए हमारा नमक चटकने लगा है, मैं एक प्लेट में निकाल ली हूँ इसको, काफ़ी गर्म हो रहा है।
तो इसको थोड़ा सा मैं नॉर्मल करने के बाद एक मैंने सॉक्स ले लिया है, कोई सा भी सॉक्स आप ले सकते हैं। तो देखिए थोड़ा सा गर्म है ये, बिल्कुल ठंडा नहीं करना है मुझे। इस तरीके से कोई सा भी सॉक्स नया पुराना आप ले सकते हैं। और लेने के बाद अब आपको क्या करना है, ये जो नमक है मैं इसके अंदर डाल देती हूँ सॉक्स के। तो आप देखेंगे इस तरीके से डालने से हमारे जो जॉइंट पेन किलर है इस तरीके से बहुत इजीली से आप उसको सिकाई कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपके कहीं भी दर्द है, क्योंकि दोस्तों सर्दियों में अच्छे अच्छे से दर्द ये उभर जाते हैं, हमारे जॉइंट पेन किलर उभर जाते हैं। तो इस तरीके से नमक गर्म करके आप अपनी जॉइंटों को अच्छी तरीके से कहीं भी दर्द वगैरह हो रहा है तो इस तरीके से सिकाई कर सकते हैं। बहुत ही कमाल का आइडिया है दोस्तों, इस ट्रिक को आप लोग एक बार ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो चलिए अगला हैक टिप देख लेते हैं। तो दोस्तों अगले हैक टिप में मैंने ये तड़का पैन रख लिया है गैस के ऊपर, गैस को मैंने जला दिया है। तो इसमें 1 से 2 चम्मच मैं तेल डाल लेती हूँ और चाहे तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो देखिए 1 से 2 चम्मच तेल डाल लिया है और इसमें मैं डाल लेती हूँ आधा चम्मच के लगभग अजवाइन। वही अजवाइन है जो मैं घर में हम इस्तेमाल करते हैं, वही अजवाइन है। तो देखिए इस तरीके से डालने के बाद मुझे अच्छी तरीके से इसको पका लेना है और पकाने के बाद जब तक ये चटकने ना लगे इसको पका लेना है। और 3 से 4 कलियां ले लिया है मैंने लहसुन का, इसको भी बारीक बारीक काटने के बाद मैं इसमें डाल दी हूँ। अब लहसुन और अजवाइन जब तक मुझे पकाना है जब तक ये ब्राउन कलर ना आ जाए। तो देखिए काफ़ी पहले से इसमें कलर चेंज हो चुका है। तो ब्राउन कलर आते ही मैं गैस का फ्लेम कर दूंगी बंद, और क्योंकि ये जो लहसुन अजवाइन है इसका असर पूरा तेल में आ जाएगा। तो तेल में आ जाएगा, चाहे तो आप तेल को छान भी सकते हैं और चाहे तो आप इसी तरीके से ही इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए ब्राउन कलर आ चुका है, मैंने गैस का फ्लेम कर दिया था बंद। तो मैं बताती हूँ कि इसको कैसे कहाँ इस्तेमाल करना है। तो देखिए मैंने एक कटोरे के ऊपर इसलिए रखा है कि मैट जले ना। तो देखिए इस तरीके से जो अब दोस्तों अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, अगर सर्दी जुकाम से पीड़ित हैं बहुत ज़्यादा, तो डॉक्टर के अलावा मतलब डॉक्टर के पास ना जाने के बजाय आप ये छोटा सा ट्रिक अपने घर में आजमाएं। और दोस्तों एलोपैथिक दवाइयाँ जब हम इस तरीके से बच्चों को ले आते हैं तो बहुत ही शरीर के लिए हानिकारक है, नुकसान भी है। तो इस तरीके से छोटे छोटे ट्रिक आप अपने घर में ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा दोस्तों। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो इस तरीके से अजवाइन, लहसुन का तेल, इस तरीके से आप मेथी भी इसमें डाल सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से पकाने के बाद आप इसके बच्चे के तले में भी इस तरीके से नीचे पैरों में लगा के अच्छी तरीके से मालिश करेंगे तो आप देखेंगे कि अच्छी तरीके से बच्चे को आराम भी मिल जाता है। और काफ़ी देर तक के इससे गर्म भी रहता है, क्योंकि अजवाइन गर्म है, लहसुन गर्म है, तो इस तरीके से बच्चों को काफ़ी राहत मिलता है। यहाँ तक कि पैरों में, हाथों में, इस तरीके की बच्चे के सीने में भी इस तरीके से। और दोस्तों धूप है, अगर धूप में इस तरीके से लगाएं तो बच्चे को हमारे काफ़ी आराम मिलता है। तो सर्दियों में ये ट्रिक अगर बच्चों के हम साथ हमारे है ये छोटा सा प्रॉब्लम, तो इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। बहुत ही कमाल का आइडिया है दोस्तों, बिल्कुल भी आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल घर के घरेलू नुस्खों से आप छोटे छोटे ट्रिक आप अपने घर में भी सुलझा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अगला हैक टिप देख लेते हैं। अगला हैक टिप दोस्तों, इस तरीके से मैंने तवा रखा है, गैस के ऊपर तवा रखा है। अब मैं इसके ऊपर दूध डाल रही हूँ। तो चलिए दूध भी डाल के देख लेते हैं हमें इसको कैसे और कहाँ इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों मैंने एक गिलास दूध ले लिया है। तो दोस्तों क्या होता है, आजकल हम लेडीजें हो गए हैं, इस तरीके से बच्चे भी हो गए हैं, आजकल छोटे छोटे बच्चे हो गए हैं, तो आपने देखा होगा कि हमारे शरीर में एक एक से बीमारियां पैदा हो जा रही है। और इसके लिए हम बहुत सारी दवाइयाँ भी करते हैं, एलोपैथिक दवाइयाँ भी खाते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा क्या है कि आयरन की कमी हो जाती है हमारे शरीर में। और दोस्तों कोई कोई ये है कि लोहे के बर्तन का खाना खाना भी नहीं पसंद करता है, जैसे कि लोहे कढ़ाई की सब्जी भी खाना नहीं पसंद करता है। तो इस तरीके से मैंने दूध तवे पर डाला है, इसको अच्छी तरीके से उबाल ले आना है, पका लेना है, ताकि जो तवे का लोहे का आयरन है ये अच्छी तरीके से इसका असर इसके अंदर आ जाए। और आने के बाद अब आपको करना क्या है, इस तरीके से गैस का फ्लेम कर देंगे बंद। अच्छी तरीके से इसको 1 से 2 मिनट 3 मिनट पका लेना है। और पकाने के बाद अब आप देखेंगे कि जितने भी लोहे का असर है इस दूध के अंदर आ जाएगा। और आने के बाद अब क्या करना है कि गैस का फ्लेम कर देना है बंद। दूध थोड़ा नॉर्मल हो जाए तो मैं इसको एक बाउल में निकाल लूँगी। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद मैं इसको गिलास में डाल लेती हूँ। तो चलिए इस तरीके से मैं इसको एक बर्तन में, कप में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो दोस्तों आप देखेंगे कप में ट्रांसफ़र करने के बाद इस तरीके से ये हमारा दूध बिल्कुल आयरन की जो कमी है हमारे शरीर के अंदर, इसको आप बहुत इजीली तरीके से इसको रेगुलर आप रोटी बनाने के बाद अच्छी तरीके से तवे पे रख सकते हैं। तो दोस्तों आप देखेंगे हमारे शरीर में छोटी छोटी बीमारियां जो कि आयरन की कमी होती है और धीरे धीरे हमारे शरीर में पूर्ति कर देगी। अब बिल्कुल भी दवाइयाँ आपको खाने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों ज़्यादा दिक्कत है तो आप दवाइयाँ भी बाहर से ले सकते हैं, ताकि जो हमारे शरीर में आयरन की कमी है वो पूरा कर सके। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये ट्रिक आप सभी को पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलते हैं फिर इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में।